नमस्कार किसान भाइयों, मैं एस के विश्वकर्मा स्वागत करता हूं हमारे अपने YouTube channel S K all knowledge में। किसान भाइयों, आपका ऐसे ही प्यार बना रहे हमारे चैनल एस के ऑल नॉलेज को, आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर अपने किसान मित्रों तक देता रहूं। तो आज की वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि नील गाय, सुअर, बंदर इत्यादि, आवारा जानवर इत्यादि कोई भी जानवर हो तो कौन सी ट्रिक अपनानी चाहिए अपनी फसलों में जिन इनकी रोकथाम हो जाए। तो आज की वीडियो बहुत ही लाजवाब वीडियो होने वाली है किसान मित्रों। वीडियो पसंद आए तो सबसे पहले आप हमारे वीडियो को लाइक करें। किसान भाइयों, हमारे आप वीडियो में देख सकते हैं कि यहाँ पे ना तो कोई हमारे किसान भाइयों ने बैरिकेटिंग की है, ना ही तो यहाँ पे कहीं पर भी बांस बल्लियों का प्रयोग नहीं किया है, क्योंकि जंगल पास में पड़ता है। तो आप देख सकते हैं बीच में एक चक्रोट भी है, इधर भी गेहूं की फसल खड़ी है और इधर भी गेहूं की फसल खड़ी है। ऐसा हमारे किसान भाई ने कौन सा पदार्थ डाल दिया है जिसकी इतनी गंध आ रही है कि नील गाय यहाँ पर तो भटकेंगी नहीं, क्योंकि दूसरे के खेतों में तो इसकी गंध जा रही है, तो उसके कारण दूसरे के खेत भी यहाँ पर कोई बांस बल्ली नज़र नहीं आ रही है। तो वीडियो पूरा ज़रूर किसान मित्रों देखें, आपको पूरी जानकारी मैं बताऊंगा कि इसमें कौन सा हमारे किसान भाई ने पदार्थ डाला है। तो जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए हों तो सबसे पहले हमारे चैनल एस के ऑल नॉलेज को सब्सक्राइब करें और पास वाली बेल आइकन को प्रेस करें ताकि ऐसे ही लेटेस्ट जानकारियाँ हमारे किसान भाइयों तक मिलती रहें। आप देख सकते हैं हमारे वीडियो में कि ये लगभग दो एकड़ का प्लॉट है, तो यहाँ पे कोई भी बैरिकेटिंग नहीं की है। किसान मित्रों, सिर्फ इन्होंने जो नीम की खली और ईंट भट्टे की राख, इनको इनका दोनों का मिश्रण करके इसकी स्प्रे करा दी है। और नीम की खली में किसान मित्रों इतनी गंध होती है कि नील गाय को आप गेहूं की फसल में बिल्कुल भटकने नहीं देती है। और किसान मित्रों, एक बात और मैं बता दूं कि नीम की खली अगर आप इसकी स्प्रे करवाते हैं तो आपके जो गेहूं की फसल में कीट और रोगों का संचालन होता है वो एकदम रुक जाएगा, ये दोबारा नहीं लगेगा जब तक आपकी गेहूं की फसल कट नहीं जाएगी। तो आप किसान मित्रों नीम की खली और ईंट भट्टे की राख, इनका दोनों का मिश्रण करवा दें, जिससे नील गाय आवारा पशु आपकी फसल के पास बिल्कुल भटकेंगे नहीं। तो आप हमारे वीडियो में देख सकते हैं कि यहाँ पे ना तो कोई हमारे किसान भाई ने बैरिकेटिंग की है, ना तो कोई बांस बल्ली का प्रयोग किया है, क्योंकि इसका असर दूसरे के खेतों में भी पहुँच रहा है, क्योंकि यहाँ पर भी इन्होंने कोई बांस बल्ली और बैरिकेटिंग की व्यवस्था नहीं की है। सिर्फ इसकी गंध इतनी तेज़ फैल रही है कि दूसरों के खेत भी सुरक्षित हैं। तो वीडियो कैसा लगा किसान मित्रों, कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।